नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस video में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम आपको Jankari देंगे कि आप किस प्रकार से आप अपने Facebook page ko delete kar sakte hain. दोस्तों, इस video में हम आपको इसकी कंप्लीट Jankari देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर जो है अभी हमने अपने फेसबुक पर अपनी ऑफिशियल जो हमारा खुद का, मेरा खुद का प्रोफाइल है वो ओपन है और इसी प्रोफाइल पे मैंने कई सारे पेज बनाए हुए हैं जिसमें से मैं कुछ पेज को डिलीट करना चाहता हूं। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं, यहाँ पे सबसे पहले हम प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर हम पेज को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए इतने सारे पेज है, तो मैं इसमें से जो है कुछ पेज को डिलीट करना चाहता हूँ। जैसे कि ये टेक्निकल मिथिलेश के नाम से मैंने बनाया हुआ था काफ़ी समय से, मैं इसका यूज़ ही नहीं करता, तो मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हम जो है अब टेक्निकल मिथिलेश वाले पेज पे स्विच हो चुके हैं, अब हम इसे डिलीट करना चाहते हैं। तो डिलीट करने के लिए क्या करना होगा, हमें हमें थ्री लाइन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही अब आपको नीचे स्लाइड करके आना है, आपको आना है स्लाइड करके your information वाले सेक्शन पे, जिसमें आपको लॉन्ग एक्टिविटी फिर एक्सेस एंड कंट्रोल वाला एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही अब यहाँ पे आपको डीएक्टिवेशन के लिए एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक तो टेम्परेली, आप अगर अपने पेज को सिर्फ टेम्परेली कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो ये फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, और आप चाहते हैं कि आपका पेज जो है परमानेंट डिलीट कर दिया जाए तो उसके लिए आपको दूसरे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और फिर कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही अब आपसे जो है डिलीट करने का कारण पूछेगा, तो यहाँ पे हम कोई सा भी कारण सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू, कंटिन्यू पे क्लिक करते ही अगर आप अपने डाटा को सेव कर, आ, सेव करना चाहते हैं या फिर कहीं ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप कर सकते हैं, वरना आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। इसके बाद अब आपको यहाँ पे पासवर्ड एंटर करना है, जो भी आपका फेसबुक प्रोफाइल का पासवर्ड है वो इसके अंदर एंटर करना है। आपको फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही अब आपको यहाँ पर आ, फिर से कंफर्म करना है, इसके लिए कंटिन्यू, कंटिन्यू पे करने के बाद अब देखिए यहाँ से आपको बताया जा रहा है इस पेज पर कि इस पेज में आपको बताया जा रहा है कि आप जब इसे डिलीट करेंगे तो 30 दिन तक जो है आपको इसे इस पर लॉगिन नहीं करना है। और ये जो है अब जो है इस पर जैसे ही आप डिलीट करेंगे अब जो आपकी, जो आपकी प्रोफाइल है वो इस पर लॉगिन हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, आपको डिलीट पेज पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डिलीट पेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए स्विच प्रोफाइल, अब क्या है कि हम अब फिर से जो है अपने प्रोफाइल पे आ चुके हैं। तो दोस्तों आप इस तरीके से आप अपने Facebook page ko delete kar sakte hain. दोस्तों अगर आपको हमारे इस video की Jankari अच्छी लगी हो तो हमारे इस video को लाइक करें, शेयर करें। आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल हो तो हमारे इस video कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.